एपिसोड की शुरुआत होती है कीहुन और हिंसुक से, जो काउंटी ऑफिस जाते रहते हैं, तभी वो लोग रोड पे एक लाश देखते हैं। तो हंसुक बिना कुछ सोचे जाके देखती है कि उसकी ही टीम का बंदा रहता है। कीहुन टेंशन में रहता है कि उसने तो गाड़ी को बाउंड्री बनाया था, बट हंसिक उसके बाहर थी। वहाँ हंसिक वो देख के बहुत उदास हो जाती है, फिर वो हथकड़ी और गन उसे ले लेती है। फिर जब वो आती है तो कीहुन उसे समझाता है कि बाउंड्री से बाहर मत जाओ। वो बोलती है कि कुछ तो अजीब और सीरियस हो रहा है सिटी में। फिर वो लोग आगे के लिए बढ़ जाते हैं। वहाँ सोजिन अपनी बेटी का सोचती ही रहती है कि उसकी बेटी को लेके जा रहा है तो वो युंगजी के आदमी पे हमला करती है। सब टेंशन में रहते हैं और डरे भी रहते हैं। सोजिन फिर गवर्नर पे हमला करने जाती है तो युंगजी उसे लात मारता है। वो फिर उठ के हमला करने जाती है तो दो क्योंग उसे रोकता है। वो फिर दोंगक्युंग का गला दबाती रहती है उसको मारने के लिए। तो युंगजू उसे फिर मारता है दोक्योंग को बचाने के लिए। फिर सोजिन बोलती रहती है कि मार दो मुझे, किल मी। तो युंगजू तो उसमें एक्सपर्ट रहता ही है तो वो उसे मारने जाता है, बट दोक्योंग उसे रोकता है। वो फिर बहुत मार खाता है युंगजू के हाथ से। फिर सबको बोलता रहता है कि ये भी इन्फेक्टेड बन गया है, इसको भी बांध दो। वहाँ वो लोग जाते रहते हैं तो रास्ते में हंसिक अपनी टीम वाले को देख के उसके पास जाती है, फिर से बिना कुछ सोचे, बट वो इन्फेक्टेड रहता है। वो हंसुक पे ही बंदूक ताना रहता है। फिर हंसुक उसे लड़ती है होश में आने के लिए, बट वो उसका खून का प्यासा रहता है। फिर कीहुन जल्दी से हंसुक को बचाता है और उसे फिर समझाता है कि देखे ना, अभी इस बाउंड्री के बाहर किसी पे भरोसा नहीं कर सकते हैं, इसलिए इस बाउंड्री के अंदर ही रहो। एंड ये सब जो भी हो रहा था वो बस एक पुतले की वजह से हो रहा था। वहाँ यंगजू सबको भड़काता ही रहता है कि ये सबको मार देते हैं, नहीं तो हम मारे जाएंगे। फिर गवर्नर बोलता है कि सबको मारने की ज़रूरत नहीं है, ये सबको बाहर भेज देते हैं, अब लड़के मरेंगे बाहर तो हमारी गलती थोड़ी होएगी। ये फैसले से यंगजू भी खुश हो जाता है। धीरे धीरे सब रेडी भी हो जाते हैं। फिर दोक्युंग बोलता है कि ये तो इनडायरेक्टली मारना ही हुआ ना वो लोग को। तब योंगजू दोक्योंग को इतना मारता है, इतना मारता है कि पुतला जो कांच में था वो टूट जाता है। अब पुतला जो है वो सबको दिखने लगता है एंड सब लोग पुतला का आंख भी देख लेते हैं। बाहर एक इन्फेक्टेड आंटी उस काउंटी ऑफिस के एसी में आग लगा देती है और खुश होती रहती है। वहाँ ये दोनों काउंटी ऑफिस के करीब पहुँचते रहते हैं। फिर मॉन्ग कॉल करके बोलता है कि, कि हम लोग को एक रास्ता मिल गया है, तुम अपनी आंखें बंद करके उस स्टैचू की आंख बंद करना और जो टिबेट लैंग्वेज में लिखा था वो लिखना। हम लोग सब यहाँ से मंत्र पढ़ेंगे ताकि बुरी आत्मा कमज़ोर हो जाए। फिर वो लोग सारे पोस्टर को कीचड़ में गीला करते हैं ताकि उस स्टैचू की आंख बंद कर सके उससे।
वहाँ फायर अलार्म बजने लगता है और आग भी अंदर फैलने लगती है। तो योंगजू उस बस वाले को बोलता है कि अपनी बस निकालो, हमें बाहर जाना होगा। फिर सारे लोग दरवाजे के पास का सामान हटाने लगते हैं। योंगजू दोक्योंग और सोजिन को वहीं छोड़ देता है एंड वो उसको वही चाकू देता है ताकि वो अपनी सुरक्षा कर सके। फिर दोक्योंग भी इन्फेक्टेड बनने लगता है। यहाँ ये लोग सब बाहर बड़ी सावधानी से जा रहे थे बस के पास, बट बीच बीच में कितने लोग पे इन्फेक्टेड ने हमला भी किया हुआ था। बाकी बच्चे लोग बस में बैठ जाते हैं, बट बस ड्राइवर भी इन्फेक्टेड बन रहा था। वो कि उनकी कार को ठोकने ही जाता है कि योंगजू उसे करने से रोकता है। फिर वो पूरी बस को ही पलट देता है ताकि सब मर जाए। उसके बाद उस बस में सारे लोग एक दूसरे को मारने लगते हैं क्योंकि सब इन्फेक्टेड जो बन गए थे। सबने उस पुतले की आंख को देख जो चुके थे। बट योंगजू सबसे लड़ता है, सबको मार के बाहर आता है, बट वो इतना घायल रहता है कि वो भी इन्फेक्टेड बन के मर जाता है। यहाँ मॉन्क लोग अपनी मंत्र शुरू कर देते हैं। वहाँ दो क्योंग चाकू से सोजिन को मारने जाता है क्योंकि वो भी इन्फेक्टेड बन चुका था। तभी की उन कार लेके उस स्टेचू को जाके ठोकता है। कि उन तो आंख बंद ही करा रहता है और हंसुक को भी बोलता है, बट हंसुक अपने बेटे को देखने के लिए आंख खोलती है और पुतले की आंख में भी देख लेती है एंड यही एपिसोड खत्म हो जाता है। सो लास्ट एपिसोड में देखेंगे कि क्यों ये बुरी आत्मा का श्राप कैसे तोड़ेगा या फिर सब लोग इन्फेक्टेड बन के एक दूसरे को मार देंगे। सो नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए चैनल को Subscribe ज़रूर करें एंड बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें। अगर drama अच्छा लग रहा हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Bye, take care.